दोस्तों, 1 दिसंबर 2022 को मैंने अपने YouTube channel Ritesh LIC advisor पर एक वीडियो पोस्ट की हुई थी। उस वीडियो के अंदर LIC का जो ब्रांच लोकेटर है, जीवन बीमा बाजार का जो ब्रांच लोकेटर है, उसके विषय में मैंने विस्तृत रूप से बताया हुआ था। उसमें मैंने यह भी बोला हुआ है कि यदि कोई अभिकर्ता या विकास अधिकारी अपनी profile अगर उस website पर अगर अपलोड कराना चाहता है तो वह एक फॉर्म है, उस फॉर्म को जैसे ही भरेगा तो उसके बाद उसकी जो profile है अपडेट करके उस website के ऊपर पोस्ट कर दी जाएगी। लेकिन अब वहाँ पर है क्या कि कुछ अभिकर्ताओं के द्वारा ऐसा बोला जा रहा है कि उनको फॉर्म को भरने में थोड़ी दिक्कत हो रही है। यदि आप LIC के अभिकर्ता हैं और आप अपनी profile ऑनलाइन करना चाहते हैं उस website के माध्यम से, तो यह कैसे कर सकते हैं, इसके लिए वह फॉर्म कैसे भर सकते हैं, आइए इस वीडियो में हम समझते हैं। तो दोस्तों, इस जानकारी के लिए तो हमको चलना पड़ेगा अपने कंप्यूटर के स्क्रीन पर। तो आगे की जानकारी हम अपने कंप्यूटर के स्क्रीन पर शेयर करते हैं।
दोस्तों, अभी हाल ही में मैंने इस वीडियो को पोस्ट किया हुआ था जिसमें कि जीवन बीमा बाजार लोकेटर के विषय में मैंने डिटेल में जानकारी दी हुई है। यदि आप चाहें तो आप इस वीडियो को देख सकते हैं। अब दोस्तों, यह जो वीडियो मैं बना रहा हूं, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको इस फॉर्म का लिंक मिल जाएगा। तो यहाँ देखिए, यह हमारी इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स है। यहाँ जो शो मोर का ऑप्शन लिखा हुआ है, इस पर जैसे ही आप क्लिक करते हैं, यह देखिए फॉर्म का लिंक दिया हुआ है। अब ठीक इसी तरह से यदि आप यहाँ नीचे ध्यान देंगे तो यह जो पहला कमेंट आपको दिखाई दे रहा है, इसको मैंने पिन करके रखा हुआ है। यहाँ भी सबसे पहले आपको फॉर्म का लिंक दिखाई दे रहा है। ठीक इसी तरह से यह जो वीडियो मैं बना रहा हूँ, इसमें भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट सेक्शन में आपको इस फॉर्म का लिंक ठीक इसी तरह से मिल जाएगा। अब दोस्तों, जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं, क्लिक करते ही यह जो फॉर्म है एक नए टैब के अंदर ओपन हो जाएगा। आप इसको मोबाइल से भी यूज कर सकते हैं, कंप्यूटर या लैपटॉप से भी यूज कर सकते हैं। तो यह फॉर्म कुछ इस तरह से खुल जाएगा। तो आइए अब समझते हैं कि ऐसा अभिकर्ता जो website के ऊपर अपनी जानकारी को शेयर करना चाहता है, अपनी profile बनवाना चाहता है, वह इस फॉर्म को कैसे भरेगा। देखिए, इसका जो सबसे पहला पार्ट है, यह जो पहला हिस्सा आपको दिखाई दे रहा है, यह हिस्सा हमारी इंफॉर्मेशन के लिए है, यानी कि इस पहले पार्ट में जो जानकारी आप देंगे यह जानकारी वेब पेज के ऊपर नहीं जाएगी। इसका उद्देश्य यह है, ऐसा अभिकर्ता या विकास अधिकारी जो भी इस फॉर्म को भर रहा है, हम उससे इस जानकारी के अनुसार संपर्क करेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले ईमेल आईडी देनी होती है, तो चलिए मैं यहाँ पर ईमेल आईडी दे देता हूँ। अब इसके बाद यहाँ पर your name लिखा हुआ है, यानी आपको अपना नाम लिखना है। और ये जो लिखा जा रहा है नाम कैसा लिखा जाएगा, इसकी डिटेल यहाँ पर अगर आप नीचे देखेंगे तो जो भी क्वेश्चन पूछे गए हैं उसकी डिटेल यहाँ पर बताई गई है। जैसे मैं your name लिखा हुआ है, इसके ठीक नीचे देखिए क्या लिखा हुआ है, LIC agents and development officer are requested to write your name here as per LIC document. If you do the agency of LIC in the name of any other family member, Then here write the name of the person in whose name the agency of LIC is there. इसका मतलब यह है कि यदि आप LIC agent हैं और आप अपनी एजेंसी किसी और फैमिली मेंबर के नाम से करते हैं तो यहाँ पर जो एजेंट है उसी का नाम लिखना है। तो चलिए मैं यहाँ पर नाम लिख देता हूँ। अब दोस्तों यहाँ पर नाम लिखते समय एक चीज़ का ध्यान आपको रखना है कि नाम के अक्षर कहाँ कैपिटल लगाने हैं, कहाँ स्मॉल लेटर देना है, इस चीज़ को ध्यान देकर आप यहाँ पर लिखेंगे, क्योंकि यहाँ पर जो डिटेल आप जैसे जिस फॉर्मेट में देंगे आपकी website पर जो जानकारी है एज वेल एज वैसे ही पड़ेगी। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखेंगे। इसके बाद आपको अपना नंबर देना है। आप कोई भी नंबर दे सकते हैं जिससे कि जब हमारे द्वारा आपसे कॉल किया जाए तो आपसे डायरेक्टली बात हो सके। तो चलिए मैं यहाँ पर एक नंबर दे देता हूँ। तो मैंने यहाँ पर एक नंबर दे दिया है। ठीक इसी तरह से आपको अपना मोबाइल नंबर देना है। अब इसके बाद यह जो अगला क्वेश्चन है, इसमें यह जानने की कोशिश की गई है कि आपसे बातचीत करने के लिए कौन सी भाषा उचित होगी, क्योंकि यह जो website है पूरे इंडिया के लिए है और इंडिया के अलग-अलग क्षेत्रों में अलग-अलग भाषाएं बोली जाती हैं। तो इसलिए इस क्वेश्चन का उत्तर जानना हमारे लिए ज़रूरी है ताकि हम आपसे एक सही लैंग्वेज में कन्वर्सेशन कर सकें। तो आपको जो भी भाषा आती है, जिस भाषा में आप कंफर्टेबल हैं, आप उसे नोट करें और उसके बाद हिंदी या इंग्लिश में से कौन सा चीज़ आपके लिए बेहतर होगा आप उसको ज़रूर नोट कर दें। चलिए मैं यहाँ पर हिंदी लिख देता हूँ। ठीक इसी तरह से आप जिसमें भी कंफर्टेबल हों आप नोट कर सकते हैं। इसके बाद what you are, अब यहाँ पर आपको लिखना है LIC agent और उसके बाद नेक्स्ट की बटन पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों यहाँ के बाद आपको यह ध्यान देना है कि यह जो भी जानकारी यहाँ पर आप सबमिट करेंगे आपके profile को बनाते समय इस जानकारी का उपयोग किया जाएगा। यानी कि पिछले पेज में आपने क्या जानकारी दी है इसका आपके वेब पेज से कोई मतलब नहीं होगा, उसका मतलब सिर्फ हमसे और आपसे होगा। तो चलिए अब यहाँ पर हम डिटेल ले लेते हैं। यहाँ पर सबसे पहले आपको नाम लिखना है। तो नाम कौन सा लिखा जाएगा, जो नाम आप website पर देना चाहते हैं आप उस नाम को यहाँ पर नोट कर दीजिए। तो चलिए मैं यहाँ पर अपना नाम ही लिख देता हूँ। मैंने यहाँ पर अपना नाम नोट कर दिया है। अब इसके बाद LIC agent name, यदि LIC agency किसी और के नाम पर है तब तो आप यहाँ पर नाम लिखेंगे, अदरवाइज आप इसको छोड़ देंगे। अब इसके बाद आपको यहाँ पर अपना एजेंसी कोड नोट करना है। तो एजेंसी कोड नोट करने के लिए सबसे पहले आप अपने कमीशन वाउचर को चेक करें और कमीशन वाउचर में आपका जो एजेंसी कोड जिस तरीके से लिखा हुआ है ठीक उसी तरीके से आपको यहाँ पर अपना एजेंसी कोड नोट करना है। तो मैंने यहाँ पर अपना एजेंसी कोड डाल दिया है। अब इसके बाद आपको LIC का ज्वाइनिंग डेट लिखना है, यानी आप LIC में किस डेट में एजेंट बने हैं वह डेट आपको यहाँ पर लिखनी होगी। अब चूंकि हमारे ब्राउज़र में डेट, मंथ और ईयर का फॉर्मेट दे रहा है, हो सकता है आपके ब्राउज़र में पहले मंथ और बाद में डेट दिखाई दे, तो जैसे यह फॉर्मेट दिखाई दे रहा है एज वेल एज वैसे ही आपको भरना है। तो चलिए मैं यहाँ पर अपनी ज्वाइनिंग डेट नोट कर देता हूँ। अब इसके बाद आपको यह लिखना है कि आपने अभी तक, मतलब जब से आपने LIC की एजेंसी ली है तब से लेकर अभी तक आपने कितनी पॉलिसियां सेल की हुई हैं। तो आपने अपने एजेंसी में जितनी भी पॉलिसियां सेल की हुई हैं आप उसको यहाँ पर नोट कर दें। अब यहाँ पर आपको ध्यान यह रखना है कि यह जो जानकारी आप हमें दे रहे हैं इस जानकारी के आधार पर ही आपकी profile क्रिएट की जाएगी और यह profile आपके वेब पेज पर दिखाई देगी। तो उस हिसाब से आप अपना यहाँ पर भर दें। आप ऐसी कितनी पॉलिसियां हैं जो कि आपने नहीं सेल की है लेकिन आप उसकी सर्विसिंग करते हैं, तो यदि ऐसी कुछ पॉलिसियों की सर्विसिंग करते हैं तो आप इसको लिख दें। मैं यहाँ पर अपना नोट कर देता हूँ। अब इसके बाद दिया हुआ है your own requirements. जैसे में यदि आप एम डी आर टी हैं, सी ओ टी हैं, टी ओ टी हैं या कोई आपका और भी बेहतर अचीवमेंट है तो उसको आप यहाँ पर लिख सकते हैं जिसको कि आप अपने वेब पेज के ऊपर देना चाहते हो। और यदि ऐसा कुछ नहीं है तो आप यहाँ पर लिख दें नथिंग स्पेशल या नथिंग लिख दें या नो लिख दें, कुछ भी ऐसा नोट कर दें। और यदि आप कुछ विशेष अपनी website पर देना चाहते हो तो आप उसको डिटेल में यहाँ पर नोट कर दें। अब इसके बाद एजेंसी प्रूफ, यह बहुत ही ज़रूरी है। आईआरडीए के द्वारा इशू किया गया जो सर्टिफिकेट होगा उसकी ज़रूरत हमको होगी और वह जो सर्टिफिकेट है वह आपके वेब पेज पर दिखाई देगा। यदि आप इसे नहीं देते हैं तो आपका वेब पेज क्रिएट नहीं किया जाएगा, तो इस चीज़ को आपको ध्यान देना है। तो चलिए मैं आपको दिखाने के लिए मैं एक इमेज अपलोड कर लेता हूँ। वैसे यदि आप चाहें तो इसको पीडीएफ फाइल भी अपलोड कर सकते हैं, इमेज भी अपलोड कर सकते हैं, दोनों ही चीज़ें आसानी से अपलोड हो जाएंगी। अब एजेंसी प्रूफ दे लेने के बाद यदि आप चाहते हैं कि आपका कोई वीडियो है, यदि आप चाहें तो अपने मोबाइल से भी अपनी वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो एक वीडियो रिकॉर्ड करके जिसमें कि आप अपने विषय में बता रहे हों, जिससे आपको लगता हो, मतलब ऐसा कोई भी चीज़ जिससे आपको लगता है कि आपका बिजनेस बढ़ सकता है, ऐसा कुछ रिकॉर्डिंग करके अगर आप चाहें तो एक वीडियो यहाँ पर दे सकते हैं। यह वीडियो भी आपके वेब पेज के ऊपर डिस्प्ले होगी और यदि नहीं देना चाहते हैं तो आप इस ऑप्शन को छोड़ भी सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट की बटन पर आपको क्लिक करना होगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अपना एड्रेस देना है, लेकिन एक चीज़ और बता दें, यदि आपने अपनी कोई ऑफिस बनाई हुई है और आप नहीं चाहते हैं कि आपका जो रेसिडेंटल एड्रेस है वो दिया जाए तो आप अपनी ऑफिस का एड्रेस भी यहाँ पर दे सकते हैं। और यदि आप चाहते हैं कि आप अपने रेसिडेंट का और ऑफिस दोनों का एड्रेस अगर देना चाहते हैं तो वो दोनों भी यहाँ पर सबमिट कर सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पर अपना एड्रेस दे देता हूँ। तो मैंने यहाँ पर अपना रेसिडेंटल एड्रेस नोट कर दिया है। तो ठीक इसी प्रकार से आप अपना रेसिडेंटल एड्रेस यहाँ पर दे सकते हैं। लेकिन यदि आप अपना रेसिडेंटल एड्रेस नहीं देना चाहते हैं, आप सिर्फ अपना जो ऑफिस का एड्रेस है वो देना चाहते हैं, तो अपने ऑफिस का एड्रेस ही यहाँ पर लिखें। और यदि आप दोनों एड्रेस देना चाहते हैं तो सबसे पहले रेसिडेंटल एड्रेस नोट करेंगे और उसके बाद फिर आप अपने ऑफिस का एड्रेस नोट करेंगे। और यदि आपने अपनी ऑफिस नहीं बनाई है तो यह रेसिडेंटल एड्रेस नोट करने के बाद यह जो ऑफिस एड्रेस का ऑप्शन दिया हुआ है आप इसको छोड़ दें।
लेकिन यहाँ पर आपको ध्यान यह रखना है कि यह जो ऊपर वाला एड्रेस दिया हुआ है ये ब्लैंक नहीं रहेगा, क्योंकि अगर आप इसको ब्लैंक छोड़ेंगे तो यह फॉर्म आगे कार्य ही नहीं करेगा। तो चलिए अब हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। योर ओन ऑफिस एड्रेस दिया हुआ है, मैं इसको स्किप कर देता हूं और मैं चलता हूं अब अगले क्वेश्चन पर। प्राइमरी मोबाइल नंबर, अब पीछे भी आपने अपना नंबर दिया हुआ है लेकिन वह नंबर आपके वेब पेज पर नहीं जाएगा। तो जो नंबर आप अपना अपने वेब पेज पर देना चाहते हैं उस नंबर को आप यहाँ पर लिख देंगे। मैंने एक नंबर नोट कर दिया है, यदि आप दूसरा कोई भी नंबर देना चाहते हैं तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं। इसके बाद आपको अपनी ईमेल आईडी देनी है। ठीक उसी तरह से यहाँ जो आप ईमेल आईडी लिखेंगे वह ईमेल आईडी आपके वेब पेज पर डिस्प्ले होगी। अब इसके बाद यदि आपके पास व्हाट्सअप नंबर है तो जो व्हाट्सअप नंबर है उसको आपको यहाँ पर लिखना होगा। ध्यान रहे अगर यह नंबर ही आपका व्हाट्सअप नंबर है तो आप यह सोचकर इसको न छोड़ें कि हमने पहले नंबर दिया हुआ है अब यहाँ पर नंबर लिखने से क्या फ़ायदा है। ऐसा न करें, क्योंकि अगर आप इसको खाली छोड़ेंगे तो व्हाट्सअप का नंबर आपके वेब पेज पर नहीं जाएगा। ठीक इसी तरह से टेलीग्राम के नंबर के लिए भी अप्लाई होता है। अब जब आप इतना सब कुछ कंप्लीट कर लिए होते हैं तो इसके बाद नेक्स्ट की बटन पर क्लिक कर दें। अब नेक्स्ट की बटन पर क्लिक करने के बाद अब आपको अपने सोशल कॉन्टैक्ट्स देने होते हैं। मतलब जैसे अगर आप फेसबुक पर हैं, लिंक्डइन पर हैं, ट्विटर पर हैं, तो आप अपनी profile का लिंक दे सकते हैं। और सपोज that कि आपको नहीं पता है कि profile का लिंक कैसे निकाला जाए, तो इसके लिए आप अपना यूट्यूब ओपन कर लें और यूट्यूब के सर्च बॉक्स में आई ओ सी ई लिखकर सर्च करें। अब जैसे ही आप आई ओ सी ई लिखकर सर्च करेंगे, यह जो है यूट्यूब का चैनल ओपन हो जाएगा। आप इस पर क्लिक कर दीजिए और यहाँ से वीडियोज ऑप्शन पर चले जाएं। अब यहाँ अगर आप देखेंगे तो देखिए ये लिंक्डइन की profile का लिंक कैसे निकाला जाता है, ट्विटर का, इंस्टाग्राम का, फेसबुक का, गूगल मैप पर लोकेशन कैसे निकाली जाती है, यह सारी जानकारी यहाँ पर दी गई है। आप यहाँ से लेकर आप अपने profile का लिंक यहाँ पर दे सकते हैं। यदि आप किसी सोशल मीडिया अकाउंट को यूज़ नहीं करते हैं तो आप इसको छोड़ भी सकते हैं। अब इसके बाद यदि आपकी कोई website है तो आप यहाँ पर अपने website का लिंक दे सकते हैं। यदि आपने बिजनेस कार्ड बनवाया हुआ है और ख़ास तौर से यदि आपने बिजनेस कार्ड हमारे यहाँ से बनवाया हुआ है तो अपने बिजनेस कार्ड का लिंक यहाँ पर ज़रूर दे दें, क्योंकि आपके बिजनेस कार्ड में यदि आप ऊपर डिटेल अगर आप नहीं भी देंगे तो आपके बिजनेस कार्ड में मैंने आपका जितना भी सोशल मीडिया लिंक है उसको मैंने अटैच किया हुआ है, तो हमारे लिए काफ़ी सुविधाजनक हो जाएगा। तो आप अपने बिजनेस कार्ड का लिंक भी यहाँ दे सकते हैं और उसके बाद नेक्स्ट की बटन पर क्लिक कर दें। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अपने ब्रांच की इंफॉर्मेशन देनी होती है। तो सबसे पहले आपकी जो जोनल ऑफिस है आप अपनी जोनल ऑफिस सेलेक्ट कर लें और इसके बाद फिर आपकी जो डिवीजन ऑफिस है अपने डिवीजन ऑफिस का नाम नोट कर दें, उसका एड्रेस यहाँ पर नोट करना है। यदि आपको एड्रेस पता है तो आप नोट कर सकते हैं, अदरवाइज छोड़ सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपको अपने ब्रांच का कोड देना बहुत ज़रूरी है। ब्रांच का कोड देने के बाद आपके ब्रांच का नाम क्या है वो आप यहाँ पर लिख दें और इसके बाद आपको अपने ब्रांच का एड्रेस लिखना होगा। तो एड्रेस को आप शॉर्टकट में नहीं लिखेंगे, एड्रेस को आप बिल्कुल सही तरीके से नोट करेंगे। फिलहाल मैं इसको शॉर्ट वे में लिखकर छोड़ दे रहा हूं। अब हम चलते हैं डिस्ट्रिक्ट की ओर। तो आपकी यह ब्रांच किस डिस्ट्रिक्ट में है इसको आपको यहाँ पर नोट करना होगा। स्टेट क्या है, मतलब ये ब्रांच का स्टेट क्या है वो आपको नोट करना है, और इस ब्रांच का पिन कोड क्या है उसको आपको यहाँ पर देना होगा। यदि आपको ब्रांच के कॉन्टैक्ट नंबर पता है तो आप उसको यहाँ पर लिख दें, अदरवाइज आप इसको छोड़ सकते हैं। अब दोस्तों आपका यह जो फॉर्म है पूरी तरह से कंप्लीट हो चुका है। यदि आप चाहते हैं कि इस फॉर्म के अंदर जो डेटा दिया गया है उसकी ये कॉपी आपको मिल जाए तो यहाँ पर सेंड मी ये कॉपी ऑफ माई रिस्पॉन्सेज, इसको आप यहाँ पर ऑन कर लें और सबमिट की बटन पर क्लिक कर दें। अब जैसे ही आप सबमिट की बटन पर क्लिक करेंगे आपके सामने यह एक मैसेज आ जाएगा, मतलब हमें आपका जो ये फॉर्म है, फॉर्म में जो डेटा आपने दिया है यह हमें मिल चुका है और जल्द ही जैसे हम आपके इस profile को अपडेट करेंगे हम आपसे संपर्क करेंगे। अब दोस्तों वीडियो के आखिरी में एक ज़रूरी जानकारी मैं आपको देना ज़रूरी समझता हूँ। यह जो profile वाला ऑप्शन है यह फ्री बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन YouTube के टर्म कंडीशन के अनुसार मैं इस चीज़ को यहाँ पर अपने वीडियो में नहीं बता सकता हूँ, तो इसकी जानकारी आपको मिल जाएगी जैसे ही आपका profile अपडेट होगा। हाँ, एक चीज़ यहाँ पर ज़रूर कहूँगा कि अभी शुरुआती दौर में जो भी नया एजेंट है जिसने दो दिन चार दिन की भी एजेंसी ली होगी, महीना दिन का भी एजेंसी लिया होगा और दो चार बीमे भी अगर उसने किए होंगे तो वो इसको एफर्ट कर सकता है। तो यदि आप चाहते हैं कि आपकी भी ये profile ऑनलाइन हो जाए तो फिर मैं आपसे यही कहूँगा कि वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस फॉर्म का लिंक आपको मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके इस फॉर्म को इमीडिएट ज़रूर भर दें। तो उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो में यह जो छोटी सी जानकारी मैंने आपको दी है यह जानकारी आपके लिए उपयोगी रही होगी। तो यदि आप इसी तरह की जानकारी से भविष्य में भी अपडेट रहना चाहते हैं तो इसके लिए आप हमारे channel Ritesh lic advisor को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अब इसी के साथ मैं अपनी इस वीडियो को समाप्त करता हूं। आपने अपना कीमती समय हमें दिया, इसके लिए मैं आपका दिल से आभारी हूँ। धन्यवाद। Thank you very much.